माता पिता के सामने बेटे बेटियों की सही समय पर शादी करना बहुत बड़ी चुनौती है। अक्सर देखने को मिलता है कि शादी की उम्र निकल जाती है और बेटी या बेटे का विवाह नहीं हो पाता। जिन युवाओं के विवाह देरी से होते हैं, उसके कोई ना कोई योग इस प्रकार के होते हैं, नक्षत्र इस प्रकार के होते हैं, ग्रह योगों की स्थितियाँ ऐसी होती हैं कि विवाह विलंब से होता है। आज की वीडियो में मैं आपको विवाह से संबंधित ही उपाय बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोस मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ और आप आध्यात्मिक और इसके साथ साथ ज्योतिष के उपाय, वास्तु के उपाय जानकर अपने ज्ञान में वृद्धि कर पाएँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ लड़के और लड़की के शीघ्र विवाह के लिए आपको क्या करना चाहिए। आज मैं आपको दो उपाय बताऊंगी, दोनों ही आप कर सकते हो और दोनों ही गुरुवार के दिन आपने करने हैं। अगर कैसी भी समस्या है शादी को लेकर, रिश्ते नहीं आते हैं या रिश्ते आते हैं पर बात नहीं बनती है, अगर किसी भी तरह की समस्या है, डिले हो रहा है शादी में, बच्चे बड़े हो रहे हैं, उम्र ज़्यादा हो रही है और विवाह के जो योग हैं वो खुल नहीं रहे, तो भी आप ये उपाय कर सकते हो। आपने ये दोनों उपाय जो मैं बता रही हूँ इकट्ठा भी किए जा सकते हैं और इनमें से आप एक उपाय भी कर सकते हो। अगर आप दोनों इकट्ठा करेंगे तो इसके ज़्यादा लाभ आपको मिल सकते हैं। तो चलिए उपाय के लिए आप नोट कर लें आपने क्या करना है। पांच प्रकार की मिठाई लेनी है। पांच प्रकार की मिठाई आप कैसे भी ले सकते हो, अलग-अलग मिठाई आप लें और पांच पीस ले लें। इसके साथ साथ आपने लेना है एक हरी इलायची का जोड़ा, यानी कि दो हरी इलायची आपने लेनी है। इसको भी आप पांच पीस मिठाई के साथ रख लें। अब इसके साथ आपने शुद्ध घी का दीपक जलाना है। शुद्ध घी का दीपक आप आटे से भी बना सकते हैं और मिट्टी का दीपक भी जला सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को इकट्ठा करके आप विष्णु भगवान के मंदिर में चले जाएं। ऐसे मंदिर में जाएं जहां पर माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की इकट्ठी तस्वीर हो या मूर्ति हो, तो इस प्रकार की मूर्ति के आगे जहां पर दोनों इकट्ठे हों, माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु, आप इस सभी जो भी आपने इकट्ठा किया है, मिठाई, इलायची और घी का दीपक, इसे आप भगवान विष्णु की तस्वीर के सामने या मूर्ति के सामने रख दें और प्रार्थना करें कि शीघ्र विवाह होने के जो योग हैं वो खुल रहे हैं। इस उपाय को बच्चे भी कर सकते हैं, इस उपाय को बच्चों की माँ भी कर सकती है। माँ बिल्कुल कर सकती है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। जो लोग मुझसे ये पूछेंगे कि बच्चे दूर हैं कैसे करें, तो माँ ज़रूर कर सकती है। तो माँ अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करे कि उनकी शादी के रास्ते खुल रहे हैं, उनकी शादी के योग बन रहे हैं, भगवान विष्णु उनको आशीर्वाद दे रहे हैं। तो आप देखेंगे कि तीन बार किया गया ये उपाय शादी के रास्ते खोलने लगेगा। यहाँ पर मैं आज जो दूसरा उपाय आपको बताने वाली हूँ वो आप इसके साथ भी कर सकते हैं। जैसे आप मंदिर में गए और वहाँ पर केले का पेड़ होता है, केले के पेड़ के नीचे भी आप बैठें थोड़ी देर, शुद्ध घी का दीपक एक वहाँ पर भी जलाएं और वहाँ पर जाकर आप बृहस्पति के 108 नामों का उच्चारण करें।
ऐसा इसलिए करना है क्योंकि बृहस्पति को विवाह के योग का ग्रह माना गया है। तो आप अगर बृहस्पति को खुश कर लेते हैं तो विवाह के योग अपने आप खुलने लगेंगे। 108 नाम आप गूगल करेंगे तो आपको मिल जाएंगे और वहाँ से लेकर आप पढ़ सकते हो। जहाँ केले का पेड़ हो उसके आगे दीपक जलाना है, 108 नाम बृहस्पति के पढ़ने हैं और प्रार्थना करनी है कि शादी के मार्ग प्रशस्त हो रहे हैं, आपके बच्चों का बृहस्पति मजबूत हो रहा है, विवाह के मार्ग में आ रही बाधाएं समाप्त हो रही हैं। तो इस प्रकार की प्रार्थना से तीन बार आप करेंगे तो आपको बहुत जल्दी इसके रिजल्ट मिलने लगेंगे। आप इस उपाय को जो दूसरा मैंने बताया है आप अकेले भी कर सकते हैं, पर आप अगर दोनों उपाय इकट्ठे करते हैं तो इसके रिजल्ट्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तीन बार से आपको लगता है कि नहीं हो पा रहा तो पांच बार तो ज़रूर करें। पांच बार करने से आपको ज़रूर इसके इफ़ेक्ट्स मिलेंगे और कोई ना कोई रिश्तों से संबंधित गुड न्यूज़ आपको ज़रूर मिलेगी। आप इसे आजमा कर देखें, दोनों उपाय करें, मैं यही कहूँगी, और इसके रिजल्ट्स जो हैं वो जल्दी आपको मिल जाएंगे। पांच गुरुवार जब आप करेंगे तो कुछ ना कुछ ज़रूर अच्छा होने लगेगा। तो इस प्रकार से अगर आपको भी चिंता है अपने बच्चों को लेकर, ये उपाय आजमा कर देखें, करके देखें और आपको लाभ ज़रूर होगा। अपने मन में हमेशा पॉजिटिव भाव रखें, सकारात्मक रहें। किसी भी उपाय को करते हुए आप हमेशा ये सोचें कि ये काम ज़रूर हो जाएगा, तब इसके होने के चांसेस जो हैं वो और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए मन में कभी नेगेटिविटी के साथ कोई भी उपाय मत करें। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।